आलू पाकिस्तान में महँगा है या इंडिया में? नमस्कार किसान भाइयों, राम राम, जय जवान, जय किसान। किसान भाइयों, आलू की बात करें, आलू इंडिया में महँगा है या पाकिस्तान में? अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो इंडिया में आलू 25 से लेकर 40 रुपये किलो बिक रहा है। पूरे भारत में जो आलू का वजन भाव बना हुआ है, आलू का रेट चल रहा है, आलू की क्वालिटी के हिसाब से 25 से लेकर 40 रुपये किलो बिकना शुरू हो गया है। रही बात, एक छोटा सा देश है पाकिस्तान, जो इंडिया का एक कोना भी नहीं है। अगर मैं वहाँ की बात करूँ तो वहाँ आलू 80 से लेकर 120 रुपये किलो, यानी 120 रुपये पर केजी के हिसाब से Pakistan mein Aalu बिक रहा है। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, तो इंडिया और पाकिस्तान में कितना फ़र्क है, उस हिसाब से हमारे इंडिया में कम से कम दो सौ रुपये किलो आलू, आलू बिकना चाहिए, उसको बोलते हैं महंगा। मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, मेरे साथियों, मैं बता दूं, तीस रुपये किलो, चालीस रुपये आलू बिक रहा है तो लोग बोल रहे हैं इतना महंगा है। पाँच सौ, चार सौ रुपये किलो लहसुन बिक रहा है, उसको कोई महंगा नहीं बोल रहा। लेकिन हमारे आलू के किसान भाई, हमारे आलू के व्यापारी भाई, हमारे आलू के जो अ-, अनेक अनेक कारोबार करते हैं, इधर उधर माल भेजते हैं, आवाजाही करते हैं, सब अपना रोल अदा करते हैं, रोल अदा करने के हिसाब से पैसा बनाते हैं और बोलते हैं आलू महंगा हो गया, आलू महंगा हुआ। अरे भैया, आलू तो पाकिस्तान में महंगा है, इंडिया में तो आलू पच्चीस से तीस चालीस बिक रहा है। पाकिस्तान जो छोटा सा शहर है, वहाँ जो निवासी हैं, वहाँ के लोग गरीब लोग हैं, उनका क्या हाल होगा। गरीबी अमीरी जो सभी देश में है, हर देश में है, तो हर देश में भी यही उपाय है जो हर जगह उपाय होता है। लेकिन जो महंगे सस्ते की बात कर रहे हैं, महंगा सस्ता तो हर जगह होता है, हर जगह र-, होता रहेगा। लेकिन जो आलू के बारे में लोग बोल रहे हैं कि आलू महंगा हो गया, महंगा होगा, तो आलू पच्चीस तीस चालीस बिक रहा, कोई महंगा नहीं है। और भी चीज़ें महंगी हैं, मटर महंगा है, गोभी महंगा है, टमाटर महंगा, टमाटर भैया अस्सी से सौ बिक रहा है, तो उसको तो कोई नहीं बोल रहा महंगा हो गया। आलू क्यों ही बोलते महंगा हो गया। तो हमारे किसान भाइयों का अगर इस साल आलू का फसल अच्छा हुआ है, आलू की उनकी बिक्री अच्छी हो रही है, आलू में अगर क्वालिटी के हिसाब से आलू का व्यापार अच्छा हो रहा है, तो बहुत खुशी की बात है। जो आलू का व्यापार यहाँ से होकर हमारे जो करीबी विदेशी राज्य हैं वहाँ एक्सपोर्ट होगा, तो हमारे इंडिया का भी नाम होगा कि हमारे इंडिया से आलू विदेश में जा रहा है। तो बहुत खुशी की बात है। आलू अगर महंगा हुआ तो होना चाहिए, महंगाई के हिसाब से आलू भी महंगा होना चाहिए, ताकि लोगों को पता लगे कि हाँ आलू भी तो महंगा है, आलू का भी चर्चा होना चाहिए, आलू का भी नाम होना चाहिए। विश्व में पूरे भारत के अलावा अनेक अनेक राज्य जहाँ डॉलर के हिसाब से आलू मिलते हैं, चार सौ, पाँच सौ रुपये के जी के हिसाब डॉलर में, डॉलर के हिसाब से पैसा वहाँ बनता है, पैसे के हिसाब से वहाँ सब्ज़ियाँ मिलती हैं। सब्ज़ियाँ तो पूरे भारत में महँगी नहीं है, लेकिन विदेशों में तो बहुत बुरा हाल है। तो हम बहुत खुशनसीब हैं, बहुत ही भाग्यशाली हैं जो हम इंडिया जैसे शहर में रहते हैं और इंडिया में इतनी सारी चीज़ों का व्यवस्था है। हरी सब्ज़ियाँ, फल, फ्रूट, दूध मतलब कि जो बहुत ही सस्ते भाव में अभी फ़िलहाल मिल रहा है। रही बात महँगे सस्ते की तो महँगा सस्ता तो हर देश में हो रहा, हर देश में रहेगा। अपनी आदत सुधारें और महँगा सस्ता होता रहेगा, अपनी इनकम बढ़ाएँ। आप इनकम बढ़ाएँगे तो आलू आपको दो रुपये किलो लगेगा। अगर आप अपनी इनकम नहीं बढ़ाएँगे तो आलू आपको सौ रुपये लगेगा। तो भैया आप पचास रुपये, साठ रुपये, सौ रुपये का गुटखा सिगरेट खा के थूक देते हो, जाके दारू सौ रुपये पी लेते हो, उसको महँगा नहीं बोलते हो, लेकिन अगर आलू महँगा हो गया तो बोलते हो आलू महँगा हो गया। तो भैया आलू कोई महँगा नहीं है, हमारे किसान भाई हैं, अन्नदाता हैं और उनके खेत में अनाज पैदा हुआ है तो उसका भी हक बनता है, उनका भी समय आता है, आलू महँगा हुआ है तो होना चाहिए, क्योंकि हर साल क्या, हर साल, इस साल नहीं, हर साल आलू का भाव दो रुपया, चार रुपये किलो बढ़ना चाहिए। क्योंकि हमारे किसान भाई के लागत लगता है, खाद है, मिट्टी है, उसमें दवाई है, लेबर है, खर्चा लगता है तो जो उनका अगर लागत नहीं निकलेगा तो क्या करेंगे? लेकिन क्या करें, उनकी मजबूरी है मजबूरी है एक ही उनको बेचना पड़ेगा, उनका शुरू से बचपन से उनका किसानी का एक ज़रिया बना हुआ है, चाहे सस्ता बिके चाहे महँगा बेचे, उनको अनाज बेचना है और अनाज उगाना है, लेकिन उनके हक में भी सरकार कुछ अलग से फैसला करे, कुछ अलग से ऐसा तकनीक निकाले ताकि हमारे किसान भाइयों को भी समय समय पे लाभ मिलता रहे और समय पे उनको कारोबार चलता रहे। अगर उनका फल या सब्ज़ी या अनाज महँगा नहीं बिकेगा महँगाई के हिसाब से तो टूट जाएँगे, कर्ज़े में कर्ज़े में डूब जाएँगे। तो इसके लिए सरकार सोचना चाहिए। और आलू जो महँगा हुआ है, एक जगह महँगा नहीं, सभी जगह में आलू महँगा।